हेलो, गुद मॉर्निंग टु आल, स्वागा था आपका नर्सिंग टुटुरियो चैनल में तो आज हम स्कल के फेशिल बोन को देखने वाले हैं स्कल में, टोटल 22 बोन्स होते हैं जिसमें से की 8 जो हैं, आपके खेटनेल बोन्स होते हैं और 14 जो है facial bones होते हैं, तो चलिए हम पहचान के देखते हैं किस तरह से उपस्तित होते हैं, तो ये जो है lacrimal bones हैं, जो की आखों के orbit के बगण में उपस्तित होते हैं, दोनों तरफ, तो next जो है आपका nasal bone है, जो की दो होते हैं नमबर में, जिसे की नाक की हड़ी भी कहते हैं, जो है आपका sygomatic bone है, जो की दो होते हैं नमबर में, और जिसे की हम chick bone या फिर गाल की हड़ी भी कहते हैं, जो है आपका inferior concha है, जो की दो होते हैं nasal cavity के अंदर, उभार की रूप में, नीचे की तरफ उपस्तित होते हैं, nasal cavity में, उपर की तरफ उभार के रूप में उपस्तित, दो palate bone होते हैं, nasal cavity में, बीच में उपस्तित, जो bone है, इसे हम warmer bone कहते हैं, जो की एक होता है, ये जो है, maxilla है, जिसे की हम upper jawby कहते हैं, ये दो number में होते हैं, और ये move नहीं करते हैं, उपर की तरफ nasal bone और zygomatic bone के साथ में जाके attached होता है, lower jaw, जो है, जिसे की हम mandible कहते हैं, ये एक होता है number में, और ये जो है, एक movable bone है, पूरे skull में, जिसमें की movement होती है, तो इस picture में जो है, आपको फेस के 14 facial bones है, उनका नाम और उनके numbers जो है, वो अच्छे से दिख रहे हैं, और हर एक bone को जो अलग-अलग color code के द्वारा दिखाया गया है, तो आप इस 3D वीडियो के द्वारा हर एक bone को अच्छे से identify कर सकते हैं, और bone की इस अवस्था में हमारे face पर उपस्तित है, इसे अच्छे से देख सकते हैं, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले, upcoming videos के लिए, धन्यवाद